सिद्धांत क्या है? अज्ञात को लखाने के लिए ज्ञात का सहारा लेना पड़ता है। तो जब ये बताया कि वहाँ वो आँखों का विषय नहीं, इंद्रियों का विषय नहीं, कर्मेंद्रियों का विषय नहीं, मन का विषय नहीं, बुद्धि का विषय नहीं, इसका अर्थ क्या हो गया? इसका अर्थ इसको त्यागो। इसको त्यागने के बाद जो बचेगा वो आप हो। इसीलिए कथंचित अन्य रूपेण निरूप्यम वेद्यमुप्युत यद्यदम दृश्य पश्यसीह तेन तद्वदे वेद्यमुच्यते यत् यत्ते अवभासते किंचित तद्विभावय सद्धिया। आप कहते हैं वास्तव में तो ऐसे अनिर्वचनीय है और इसीलिए अज्ञेय भी है, लेकिन उसका निरूपण भी किया जा सकता है और उसको जान भी सकते हैं। जो जो दृश्य दिखते हैं ना, तो यहाँ एक बहुत सूक्ष्म बात है, ध्यान से सुनना। यद्य पश्यसि इह तेन तद वेद्य मुच्यते, जिसको जिसको हम देख रहे हैं उसको वेद्य कहते हैं, माने देखा गया या देखने योग्य। वेद्य माने जाना हुआ। जो जो देख रहे हैं, जैसे हम ये रुमाल देख रहे हैं, माइक देख रहे हैं, कैमरा देख रहे हैं, आपको देख रहे हैं, तो ये जो वेद्य है कहते हैं तद तत्ते अवभासते किंचित यद विभावय सद्धिया। अब ये आप सब देख रहे हैं, इसको ठीक से देख लो। उसके पश्चात आगे कहते हैं भान शक्तिर भाष्य ही ना सर्वभान समाश्रया। अब इसमें जो अनेकता है, इस अनेकता का त्याग कर दो। माने ये विषय दो इसलिए है कि दोनों के बीच में विषय नहीं है। तो ये विषयों के अभाव में जो भान है, विषयों का नहीं होने का, वो भान विषय को होते समय भी है और विषयों के न होते समय भी है। विषय अनेक है, बदलते हैं, लेकिन ये जो भान है, जो विषय के भाव अभाव को प्रकाशित कर रहा है, ये ज्यों का त्यों है। तो हमने क्या किया? हमारा ध्यान विषयों के प्रति सहज आकर्षित हो सकता है, तो उसका आधार लिया। और फिर कहा कि इन विषयों के प्रति यदि आप उदासीन हो जाओ तो जो भान रहता है, जिसको जे कृष्णमूर्ति कहते थे कि ऑब्जेक्टलेस अवेयरनेस, देखो इसी को कहते हैं निर्विकल्प समाधि।
और कोई खास नहीं है। देखो तो भान शक्ति भाष्य ही ना भान शक्ति अवेयरनेस भाष्यहीना there is no object of awareness. तो भास, भान शक्ति भाष्यहीना सर्वभान समाश्रया, और यही सबका आधार है। अब इसको पूरे जीवन में लगा लो। जागृत, स्वप्न, सुषुप्ति, समाधि, सब में एक ही भान है, अलग अलग नहीं है। इसीलिए वेद्यम एव न वित्ति स्यात् ततो यन्न प्रकाशते। सा, सा एव तत्ववित्तेव विजानी ही मुने सुत। हे मुनिपुत्र, इसी को जो भाष्यहीना भान शक्ति है, यही तत्व है। तो अवेद्य इसलिए है कि हम वेद्य में फंसे हुए हैं, और वेद्य इसलिए है कि हम वेद्य में से निकल गए। तो एक ही समय में वह तत्व अवेद्य भी है, वेद्य भी है। अवेद्य इसलिए है कि हम जगत में फंसे हैं, और वेद्य इसलिए है जगत से उपरत हो गए, अब वही है। फर्क यह है, जगत को हम अन्य के रूप में प्रतीत करते हैं, अनुभव करते हैं, तत्व को हम आत्म रूप से अनुभव करते हैं। इसीलिए वेद्यमेव ही न वेत्ति स्यात् सतो यन्न प्रकाशते। और इसको वेद्य इसलिए नहीं कहते हैं कि किसी अन्य के द्वारा नहीं प्रकाशित होता है, लेकिन ये वेद्य इसलिए है भी क्योंकि ये स्वयं प्रकाशित है। देखो कैसी गड़बड़ी है। तो जैसे जैसे ये सूक्ष्मता बढ़ती है ज्ञान की, वैसे वैसे ये बातें एकदम आसान हो जाती है, कोई कठिन नहीं। वित्तिरन्या यया वेद्यम वेद्यते न स्वतः कचित। जो अन्य के द्वारा जाना जाता है उसको वेद्य कहते हैं, लेकिन जो स्वयं प्रकाशित है उसको वेद्य कहने की आवश्यकता ही नहीं। देखो, जैसे पुस्तक, हमारी आँखें और प्रकाश, तीनों की आवश्यकता है पुस्तक को देखने के लिए, क्योंकि पुस्तक स्वयं प्रकाशित नहीं है। अब सूर्य को देखना हो तो क्या हम ये पुस्तक को ले जाएँगे? पुस्तक अभी पिछले बार जरूरत पड़ी थी, नहीं, क्योंकि सूर्य स्वयं प्रकाशित है।
उसके बाद अपने आँखों के पास आए और डॉक्टर ने पूछा, आपको दिखता है क्या? अब डॉक्टर नहीं जान सकते, हमको ही कहना पड़ेगा हाँ या ना। देखो तो जैसे जैसे हम स्वरूप के पास पहुँचते हैं, वैसे वैसे हमको अन्य के प्रकाश की आवश्यकता नहीं है। तो रूप रंगों प्रकाशित करने के लिए आँखों की आवश्यकता है, लेकिन रूप रंग आँखों को प्रकाशित नहीं कर सकते। आँखों को जानने के लिए मन की आवश्यकता है, लेकिन आँखें मन को नहीं जान सकती। मन को जानने के लिए चैतन्य की आवश्यकता है, लेकिन चैतन्य को मन नहीं जान सकता। यही अंतर्मुखित्व है। देखो, सो वेद्यम विभिन्न रूप वित्त व वेद्यते खलु। तो ये जो विभिन्न रूप वाला है वो इसी ज्ञान के द्वारा जाना जाता है, लेकिन सभी तत्तद रूप विभेदेन विवर्तो ने विद्यते क्वचित। लेकिन विषयों की अनेकता होने के कारण ज्ञान में अनेकता नहीं होती। देखो, ज्ञान एक ही है। जैसे दर्पण में समझो तीन चार वस्तु प्रतिबिंबित हो गई, एक लंबी, एक चौड़ी, एक गोलाकार और एक तिकोना। तो क्या दर्पण का जो पृष्ठभाग है ये भिन्न भिन्न आकारों के कारण उसमें परिवर्तन आएगा? नहीं। जो निराकार है वो सबको आधार देगा। इसीलिए भेदो ही वेद्य धर्म स्यात् न वित्तिम संपृशेत क्वचित।